अब मोदी सरकार के खिलाफ ब्लैक पेपर पेश करेगी कांग्रेस। श्वेत पत्र के जवाब की तैयारी, इसमें क्या होगा? UPA के 10 सालों के कार्यकाल पर मोदी सरकार ने श्वेत पत्र लाने का फैसला किया है। इस बीच कांग्रेस ने भी जवाबी कार्यवाही करते हुए एनडीए के 10 सालों के शासन पर ब्लैक पेपर लाने का फैसला लिया है। सूत्रों के अनुसार कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की ओर से मोदी सरकार के 10 सालों के शासन पर ब्लैक पेपर पेश किया जाएगा। सूत्रों के अनुसार कांग्रेस इस ब्लैक पेपर में 10 सालों में मोदी सरकार की ओर से की गई खामियों और आर्थिक मुश्किलों को गिनाया जाएगा, जिनका लोगों को सामना करना पड़ा है। वहीं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण पहले ही ऐलान कर चुकी हैं कि वे UPA सरकार के 10 सालों के शासन पर श्वेत पत्र पेश करेंगी। इसके ज़रिए मोदी सरकार ये बताना चाहती है कि UPA जब सत्ता से बाहर हुआ था तो देश की आर्थिक स्थिति कैसी थी। नरेंद्र मोदी सरकार लगातार ये दोहराती रही है कि UPA के 10 सालों के कार्यकाल में अर्थव्यवस्था खस्ता हाल हो गई थी और इसके चलते उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ा। अब इसे लेकर दस्तावेज़ ही पेश करने की तैयारी है। वित्त मंत्री ने अंतरिम बजट के दौरान ही घोषणा की थी कि वो दोनों सदनों में व्हाइट पेपर पेश करेंगी। वित्त मंत्री ने अपने बजट में भाषण में कहा था, उन दिनों पैदा किए गए संकट से अब हम बाहर आ गए हैं। हमारी अर्थव्यवस्था अब स्थिरता के रास्ते पर मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है और चहुमुखी विकास हो रहा है। निर्मला सीतारमण ने कहा कि अब ये देखना सही होगा कि हम 2014 तक कहाँ थे और अब कहाँ हैं। इससे हम ये सीख सकेंगे कि उस दौर में क्या गलतियाँ हुई थीं, इसलिए सरकार व्हाइट पेपर संसद में पेश करेगी। दरअसल मोदी सरकार इस व्हाइट पेपर के ज़रिए अपने 10 साल के शासन की तुलना UPA की सरकार से करेगी। बता दें कि बजट सत्र का पहले 9 फरवरी को ही समापन होना था, जिसे अब 10 तारीख तक बढ़ा दिया गया है। श्वेत लाल या काला कोई भी पत्र लाए मोदी सरकार, देंगे जवाब, अधीर। माना जा रहा है कि मोदी सरकार ने व्हाइट पेपर पेश करने के लिए ही सत्र को एक दिन के लिए बढ़ा दिया है। अप्रैल मई में लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं और उससे पहले व्हाइट पेपर पेश करके सरकार आंकड़ों के ज़रिए कांग्रेस को घेरना चाहती है। वहीं अधीर रंजन चौधरी का कहना है कि कांग्रेस किसी भी पत्र का जवाब देने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी को कांग्रेस फोबिया की समस्या है। सरकार चाहे श्वेत पत्र लाए, लाल पत्र लाए या काला पत्र लाए, हमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन मेहुल चौकसी पत्र भी संसद में पेश किया जाना चाहिए।